बॉलिवुट के ड्रामा किंग करन जोहर विधेस धर्मा प्रडक्शन्स ले आए हैं बड़े परदे पर कपूर आन संस कपूर आन संस कहानी एक फैमिली की है एक फैमिली जो एक साथ तो नहीं रहती पर एक साथ रहना चाहती है उस घर के बच्चे जो एक दूसरे के कमपैरिजन में बड़े हुए इसलिए एक दूसरे से चिड़ते भी हैं उन दोनों लड़कों का प्यार यानि एक ही लड़की जिसकी वज़े से वो दोनों एक दूसरे के दुश्मन भी बन जाते हैं कैसे ये फामिली एक बार फिर जोड़ पाती है ये बताती है ये फिल्म कपूर आन संस दिस फिल्म इस डिरिक्टिट बाई शकुन बत्रा लीड क्यारेक्टर्स प्ले कर रहे हैं फवाद खान, सिधार्थ मलोतरा और आल्या भट फिल्म में फवाद और सिधार्थ का रोल है दो भाईयों का एक तरफ है फवाद खान, who is Rahul एक successful novelist, the golden grandson of Kapoor family दूसरी तरफ है the black horse and the underachiever of the family, Arjun यानि सिधार्थ मलोतरा फवाद ने बहुत ही मंजे हुए कलाकार की तरह काम किया है वेराज सिधार्थ मलोतरा इस ट्राइं तो प्रूव इंसेल्फ तो बी in the league of good actors इनके पेरिंस यानि रजत कपूर और रतना पाठक शाथ आर फैबुलिस अलिया भट के पास जितना रोल है उन्होंने उसके साथ justice किया है and the role is exactly like the way she is but the winner in this film is the cute dadu of this film यानि Rishi Kapoor इस film को अगर आप देखने जाते हैं तो he'll never feel bored यह concept उतना नया नहीं है लेकिन इसका execution काफी interesting है सौ में से 80 रुपय यह वसूल आपके करवा देगी so you can go to the theatres near you and watch this film Kapoor and Sons